हेलो बच्चों, welcome to Sankalp Bharat. I hope आप लोगों की neet की तैयारी बहुत उम्दा चल रही होगी, बहुत अच्छे से आप पूरे जोश से इस एक महीने बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर रहे होगे, कंसिस्टेंसी के साथ मेहनत कर रहे होगे, क्योंकि neet कुछ दिनों में है, कुछ टाइम रह गया है और इस टाइम में अगर आप कंसिस्टेंट रहते हो तो, तो आपकी नैया पार लग जाएगी, यानी कि आपको सीट मिल जाएगी। अब neet के रिगार्डिंग ही बहुत इंपॉर्टेंट खबर, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ NTA ने अभी अभी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी करी है, ठीक है। अब ये ऑफिशियल वेबसाइट कौन सी है ये भी आपको याद रखना है। ऑफिशियल वेबसाइट है exams dot N T A dot A C dot in slash NEET पर ये आपका सर्कुलर आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये सर्कुलर कहता है कि आपकी जो neet का पेपर है वो कब है, 5 मई को है, और टाइमिंग्स क्या है, 2 बजे से 5 बजे तक, पाँच बजे पाँच बज के बीस मिनट तक आपकी ये टाइमिंग्स रहेगी, यानी कि पेपर डिले नहीं हो रहा है, पोस्टपोन नहीं हो रहा है, तो सारी अफवाहों से आपको रहना है दूर। अब इंपॉर्टेंट खबर क्या है, इंपॉर्टेंट खबर ये है कि जिस तरह से NTA ने इस साल दोबारा रजिस्ट्रेशन ओपन करे थे, उसी तरह से NTA ने अभी correction window को दोबारा ओपन किया है। तो जब correction window open हुई है, यानी कि आपने फॉर्म भरते हुए कोई भी गलती कर दी हो, नाम की स्पेलिंग गलत कर दी हो, ठीक है, जेंडर गलत डाल दिया हो, कुछ भी एक्स वाई जेड गलती हो गई हो, तो उस गलती को सुधारने का मौका आपको मिल रहा है। correction window open हुई है। correction window कब से कब तक है, 11 अप्रैल से लेके 12 अप्रैल 2024 के रात के 11:50 बजे तक ओपन है, आप अपनी करेक्शंस कर सकते हो, ठीक है। साथ के साथ अगर आपको अपना आधार री ऑथेंटिकेशन कराना है तो आधार री ऑथेंटिकेशन के लिए आपके पास टाइम है 11 अप्रैल से लेके 15 अप्रैल 2024 रात के ग्यारह बज के पचास बजे तक, ठीक है। तो ये दोनों चीज आप कर सकते हो। जैसे ही आपको नोटिस मिल रहा है, जैसे ही आपको पता चल रहा है, जल्दी से जाइए वेबसाइट पे जाइए और वहां पर जाके आपको क्या करना है, अपनी करेक्शंस करने लग जाइए। ग्यारह बज के पचास मिनट का वेट नहीं करना है, जैसे ही पता लग रहा है वैसे ही करेक्शन करनी है, क्योंकि दोबारा ओपन नहीं होगी, ठीक है, क्लियर है। अब यार देखो, एक और चीज NTA ने यहां पर लिखी है कि कुछ कुछ करेक्शंस के लिए फी भी एप्लीकेबल हो सकती है, तो उस फीस को पे कर दीजिएगा। और इस फीस को पे करने के बहुत सारे माध्यम हैं, आप credit card, debit card, net banking, UPI से ये फीस पे कर सकते हो। अब फी कहाँ कहाँ एप्लीकेबल हो सकती है, अगर आप अपना जेंडर चेंज कर रहे हो उसमें शायद एप्लीकेबल हो जाए, ठीक है, पीडब्ल्यूडी का स्टेटस चेंज कर रहे हो उसमें शायद एप्लीकेबल हो जाए, या फिर आप अपना आ, कैटेगरी चेंज कर रहे हो तो उसमें भी वो एप्लीकेबल हो सकती है। तो वो फीस ज़रूर भर देना, क्योंकि उसके बाद ही वो करेक्शन मायने रखी जाएगी, ठीक है। अब ये करेक्शन करा कहाँ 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 जा सकता है वो भी देख लेते हैं। अगर आपने अगर आपने किसी भी फील्ड में कोई गलती करी है, है ना, एड्रेस भरते हुए कोई गलती कर दी, कुछ भी करा है, या अपलोडेड डॉक्यूमेंट्स भी आप दोबारा अपलोड कर सकते हो, वहां पर भी करेक्शन हो सकती है, सिवाय दो चीज के, आपने जिस नंबर से अपने आप को रजिस्टर किया है और जिस ईमेल आईडी से अपने आप को रजिस्टर करा है, ये दोनों चीजें दोबारा चेंज नहीं हो सकती है। बट आपका जो आधार री री ऑथेंटिकेशन वाला चीज है वो आप हर कोई कैंडिडेट री ऑथेंटिकेट कर सकता है 15 अप्रैल रात को ग्यारह बज के पचास मिनट तक, ठीक है। तो ये दोनों चीज कर सकते हो, बस चेंज क्या नहीं हो सकता है, मोबाइल नंबर नहीं हो सकता है और ईमेल आईडी नहीं हो सकती है, ठीक है। तो जैसे ये न्यूज मिल रही है वैसे ही फटाफट जाइए और जाकर क्या करना है, अपनी करेक्शन करिए, गलतियों को सुधारिए। और दूसरी चीज, जिसने भी हमारा एसबी इन्फिनिटी का बैच नहीं लिया है तो जल्दी से जाके हमारे संकल्प भारत के ऐप पे जाइए, वहां पर एसबी इन्फिनिटी वाले बैच में एनरोल करिए, एक कोड यूज करिए। कोड क्या है, सिलेक्शन। अब ये क्यों बोलो, बोले जा रही हूं, क्योंकि यहां पर आपको इस बैच में क्या मिलने वाला है, सब कुछ मिलने वाला है फ्री। यानी कि जितने पहले कोर्सेज हमने कराए हैं, चाहे वो न्यूट्रॉन हो, क्रैश कोर्स हो, S N B T S, A I T S जैसी सीरीज तक, टेस्ट सीरीज तक आप वहां पर जाके दे सकते हो, वो भी आपके लिए बिल्कुल फ्री कर दी गई है। तो जिन बच्चों के पास करेक्शन है वो जाके पहले करेक्शन करें, फिर एसबी इन्फिनिटी में एनरोल करें, और जिन बच्चों ने करेक्शन कर ली है वो जाके एसबी इन्फिनिटी में एनरोल करें और अपनी neet की तैयारी में और आगे बढ़े, ठीक है। तो all the best for your NEET, और ये करेक्शन जरूर कर लेना और एनरोल भी कर लेना, ठीक है।